Rajasthan ki rajat बूंदें, इसमें हमारा पहला प्रश्न है कि राजस्थान में कुएँ किसे कहते हैं, इसकी गहराई और व्यास तथा सामान्य कुओं की गहराई और व्यास में क्या अंतर होता है। उत्तर इस प्रकार से है कि वर्षा जल का संग्रहण के लिए राजस्थान में कुएँ का निर्माण किया जाता है। राजस्थान में रेत अति गहरा होने के कारण वर्षा का पानी मरुस्थल में समा जाता है। धीरे-धीरे इसमें कुएँ में समा जाता है। कुएँ यानी एक छोटा सा कुआँ होता है। कुआँ पुल्लिंग है और कुएँ स्त्रीलिंग है। कुएँ की गहराई सामान्य कुएँ जैसी ही होती है, लेकिन इसके व्यास में अंतर होता है। कुओं का व्यास तकरीबन पंद्रह या बीस हाथ का होता है, जबकि कुएँ का व्यास लगभग पाँच या छः हाथ का होता है, यानी कि यह पाँच छः फुट तक की व्यास की होती है। इसमें दूसरा हमारा प्रश्न है कि दिनों दिन बढ़ती पानी की समस्या से निपटने में यह पाठ आपकी कैसे मदद कर सकता है तथा देश के अन्य राज्यों में इसके लिए क्या उपाय हो रहे हैं, जानें और लिखें। यह हमारा दूसरा प्रश्न है। तो इसका उत्तर हम इस तरह से लिखेंगे कि दिनों दिन पानी की समस्या भयानक रूप ले रही है। जैसा कि हम सब जानते हैं कि जल ही जीवन है, लेकिन लगातार बढ़ रही जनसंख्या और लगातार जल स्रोत जो हैं वो घटते जा रहे हैं। प्रकृति के अत्यधिक प्रयोग के कारण पानी की समस्या भयंकर होती जा रही है। हर जगह पर लोग पानी की कमी से जूझ रहे हैं। ऐसे माहौल में राजस्थान की रजत बूंदें पाठ से हमें जल प्राप्ति के अन्य स्रोत और पानी के उचित उपयोग पर विचार करने में मदद मिलती है। पानी की समस्या से निपटने के लिए कई सरकारी और गैर सरकारी संगठन अभियान चला रहे हैं। लोगों को अलग-अलग माध्यम और कार्यक्रमों से हस्तियों द्वारा पानी के विषय में अवगत कराया जा रहा है। गांव में तालाबों का पुनर्निर्माण किया जा रहा है। पुनर्निर्माण क्या होता है? दोबारा बनाना। जो कुएं टूट चुके हैं, जिनको मरम्मत की ज़रूरत है, उनका पुनर्निर्माण किया जा रहा है। छोटे कुएं, बावड़ी और जलाशयों का निर्माण करके पानी के भूमिगत जल स्तर को बढ़ाया जा रहा है। Thank you for watching.